नमस्कार, the legal Indian के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक क्वेश्चन जो लगातार आपसे पूछा जा रहा है कि सर मैंने Delhi University Faculty Of Law में एडमिशन ले लिया, लिस्ट भी आ गया, सेंटर अलॉट भी हो गया, तो क्या अब इस सिचुएशन में मैं अपने सेंटर को चेंज कर सकता हूं क्या? यदि मैं सीएलसी में हूं तो क्या LC1 जा सकता हूं, या फिर LC2 में हूं तो LC1 जा सकता हूं, या फिर LC1 या LC2 में हूं तो क्या सीएलसी में अपने सेंटर को चेंज करा सकता हूं क्या? यह क्वेश्चन लगातार आपसे पूछा जा रहा है क्योंकि आज ही सेंटर अलॉटमेंट का लिस्ट जारी किया गया है यूनिवर्सिटी के द्वारा। यदि मैं अपने एक्सपीरियंस से बताऊं तो इस तरीके का कोई भी फेरबदल नॉर्मल सिचुएशन में इंटरटेन नहीं किया जाता यूनिवर्सिटी के द्वारा। लेकिन यदि आपके पास कोई कंपेलिंग रीजन है, कोई लॉजिकल रीजन है, कोई कोजेंट रीजन है, तो उस सिचुएशन में आप डीन को एप्लीकेशन लिख सकते हैं। लेकिन मैं फिर से दोबारा कहूंगा कि ये 99% चांस ये है कि ये आपके सेंटर को चेंज नहीं करेंगे, क्योंकि इनके साथ प्रैक्टिकल प्रॉब्लम भी है। यदि ये किसी एक को सेंटर चेंज करते हैं तो ऑब्वियस सी बात है सारे लोग इधर से उधर जाना शुरू कर देते हैं, इसके कारण एडमिनिस्ट्रेटिव विंग में काफी ज्यादा प्रेशर पड़ जाता है और बहुत सारे एप्लीकेशन आ जाते हैं जिसमें ये चेंज करने की बात करते हैं। लेकिन यदि आपके पास कोई कंपेलिंग रीजन है, बहुत जरूरी है, अर्जेंसी है, तो उस सिचुएशन में आप रिक्वेस्ट कर सकते हैं, एक एप्लीकेशन लगा सकते हैं। लेकिन फिर भी ये डिस्क्रिशनरी पावर होगा डिपार्टमेंट का, लॉ फैकल्टी का, कि ये आपके सेंटर को चेंज करते हैं या नहीं करते हैं। चलिए फिर से मिलते हैं किसी और टॉपिक में। नमस्कार।